इस वीडियो में हम देखेंगे कि जो nios के स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने अपना टीएमए बना लिया है और उसकी पीडीएफ बनाना चाहते हैं तो ये पीडीएफ कैसे बनाएंगे। और ये वीडियो सिर्फ nios स्टूडेंट्स के लिए नहीं है, ये सबके लिए है। इन फ्यूचर जब आप ऑनलाइन कोई फॉर्म फिल करोगे तो वहाँ पे जो आपको अपना डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा वो पीडीएफ के रूप में ही करना होगा। अगर आप यहाँ पे पीडीएफ बनाना सीख लेते हो तो आपको साइबर कैफ़े जाने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, समय और पैसे की बचत होगी आपकी। इस वीडियो में मैंने कोशिश किया हूँ कि आपको आसानी से pdf kaise banate hain वो बता सकूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। पीडीएफ बनाने के लिए आपको क्या करना है कि प्ले स्टोर से एक ऐप को इंस्टॉल करना है और मैं जो आपको ऐप बता रहा हूँ वो बिल्कुल जेन्युइन है, मैं खुद उसे यूज करता हूँ। तो सबसे पहले आप अपना प्ले स्टोर खोलेंगे और प्ले स्टोर खोलने के बाद आपको सर्च बार में टाइप कर लेना है A D O B E space S C A N. Spelling देख लेना आप, अडोब इसके अडोबी स्कैन है नाम इसका और ये बहुत अच्छा एप्लीकेशन है। सिंपली आपको सर्च करना है और सर्च करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। मैंने इसे पहले से इंस्टॉल कर रखा है तो सबसे टॉप में मुझे मिल गया। सबसे पहले आप इसे लोगों को देख लेना, आपको यही ऐप को इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद सिंपली आपको ओपन पर क्लिक करना है। जब आप ओपन पर क्लिक करोगे तो आपके सामने जहाँ भी डॉक्यूमेंट्स होगा आपका, सिंपली आपको वहाँ पे ले जाना है अपने कैमरा को और ये ऑटोमेटिक जो है आपके डॉक्यूमेंट को कैप्चर करेगा और फ़ोटो खींच के लेगा, जैसे कि आप देख पा रहे होगे। और इसी तरीके से आपको अपना डॉक्यूमेंट का जो है वो पीडीएफ बनाना है। अब यहाँ पे आपको मैं बता दूँ कि जो टीएमए का पीडीएफ बनना है वो एक सब्जेक्ट का एक ही पीडीएफ बनना है। जैसे कि आप समझ लो कि अगर आप पॉलिटिकल साइंस के छः क्वेश्चन किए हो और छः क्वेश्चन के आंसर जो है आपको आठ पेज में, नौ पेज में या दस पेज में आया है, तो दसों पेज की जो पीडीएफ बनेगी वो एक ही बनेगी, ठीक है। अलग-अलग पीडीएफ मत बनाना, ठीक है। कैसे बनाएंगे वो मैं आपको करके दिखा रहा हूँ ताकि बाद में आपको कोई कन्फ्यूजन ना रहे। सिंपली आपको जो आपने अभी ऐप, ऐप इंस्टॉल किया है उसे ओपन करना है और देन ये कैमरा वाले पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जैसे कि मैं पहला देख रहे हो आप, ये पहला पेज जो है, इसे मैं स्कैन कर रहा हूँ, ठीक है। और ये स्कैन होने के बाद ये आपके सामने फ़ोटो खींच जाएगा। आप यहाँ से क्रॉप कर लोगे अपने हिसाब से और देन आपको लगता है कि बिल्कुल ये क्लियर है, फिर आप कीप स्कैनिंग पे करना है। फिर आपको दूसरा पेज इसी तरीके से स्कैन कर लेना है, जैसे कि आप देख पा रहे होगे, ठीक है। दूसरा पेज भी हमने कर लिया है। फिर उसी तरीके से आपको कीप स्कैनिंग पर रख लेना है। कीप स्कैनिंग करेंगे, दो पेज हो गया। इसी तरीके से तीसरा करेंगे, ठीक है। और इसी तरीके से चौथा, पांचवा, छठा जितने भी है सबकी एक साथ स्कैन कर लेंगे, कीप स्कैनिंग करके, ठीक है। और यहाँ पे क्लिक करोगे आप ये फ़ोटो वाले पे तो ऐसा ऑप्शन आ जाएगा। और यहाँ पे आप देख पा रहे होगे, एक चीज़ और बता देता हूँ, आप ये कर लेना, ठीक है। कोई दिक्कत हो तो बता देना मुझे। तो यहाँ पे आप क्या करोगे कि जितने भी पेज की पीडीएफ होगी वैसे एक साथ बनाओगे, ठीक है, जैसे हमने बनाया है। और फ़िल्टर पर क्लिक करोगे और नॉर्मली जो फ़िल्टर यूज करते हैं बच्चे वो ओरिजिनल कलर करते हैं। और अप्लाई ऑल पेज पे क्लिक करोगे तो ये सारे पे अप्लाई हो जाएगा, ठीक है। देन यहाँ पे आपको सेव pdf, सेव पीडीएफ पर क्लिक करना है और आपका जो है पीडीएफ अब सेव हो जाएगा थोड़ी देर में। पीडीएफ को सेव होने के बाद आपको क्या करना है कि इसको रीनेम कर लेना है। मोर पर आप क्लिक करोगे, देन थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करोगे तो रीनेम का ऑप्शन मिलेगा। और रीनेम में क्या करना है आपको, सिंपली आपको जो सब्जेक्ट का आपने पीडीएफ बनाना बनाया है, जैसे कि हमने पॉलिटिकल साइंस का बनाया है तो पॉलिटिकल साइंस लिख देना है। और पॉलिटिकल साइंस लिखने के बाद अंडर स्कोर डालना है और ब्रैकेट में आपको उसका पेपर कोड डाल देना है, ठीक है। ये आपको आई कार्ड पे ही मिल जाएगा। जैसे कि इस पेपर को, इस पेपर का पेपर कोड है तीन सौ सत्रह, ठीक है। इस तरीके से आप अपना टीएमए का पीडीएफ बनाना बनाना है आपको। आपके पास जितने भी सब्जेक्ट हैं, जितने भी पीडीएफ अपलोड ओ डॉक जितने भी सब्जेक्ट है उसी इसी तरीके से आपको उनकी पीडीएफ बना लेनी है।
और पीडीएफ बनाने के बाद सबको आपको रीनेम कर लेना है, जैसे कि हमने पॉलिटिकल साइंस का आपको करके दिखाया है। और याद रखना कि एक सब्जेक्ट का एक ही पीडीएफ बनेगा। इसका मैंने आपको मतलब ही बता दिया है कि आपने एक सब्जेक्ट में छः क्वेश्चन किए हैं, छः क्वेश्चन के आंसर आपके आठ पेज में आए हो या दस पेज में आए हो या जितने भी पेज में आए हो, उन सब की पीडीएफ एक साथ बनेगी। एक साथ कैसे बनेगी मैंने बता दिया है। अगर फिर भी आपको कोई कन्फ्यूज़न हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना, मैं आपको वहाँ पे सॉल्यूशन प्रोवाइड कर दूँगा। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना ऐसे ही वीडियो के लिए।